वेल्कम बैक टू माई यूटूब चनल माई नम इस डॉक्टर विनीता गुपता आप सभी ठीक होंगे कुछल मंगल होंगे तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे रिवीरल स्टोर में किसके क्या क्या कारण होते हैं क्यूं होते हैं उसकी सिम्टम्स के बारे में बात करें होंगे तो इस वीडियो को देर ना करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप में चनल पन्दाए हैं तो प्लीज दू लाइक सेरें सब्सक्राइब माई यूटूब चैनल और प्रेस्ट बैल आइकन जिसे की मेरा नॉट्पिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए रिनल स्टोन को किड्नी की पत्री गुरदे की पत्री डेनल केलकुलाई नेफ्रोलिथियस और कोली लिथियस भी कहते हैं यह मिनरल और नमक की ठोस जमावट होती है यह इसका आकार एक रेध की तर जितनी चोटी और एक गूल्प के बॉल की जितनी बड़ी भी हो सकती है किड्नी का काम होता है कि हमारी वाडी में अपसिस्ट पदार्थ और तरल पदार्थ की मात्रा अधिक हो जाए तो सरीर से इसको बाहर निकालने का काम करता है खुन में असुद्धी खुन को साफ करना पेसाफ का बनाना भी किड्नी का काम होता है अगर हमारे सरीर में अधिक मा अगर दवाना करें तो धीरे देरें बड़े होके प्रोब्रम क्रे Baum होती है तु महार Nृकला याय और अगर्सथों कि ₚ 5 mm我就 हैं तो उसको निकलने में दिकत होती से विजो si रेक और यहां पर देखने को मिलती है जब यह ज्यादा इस्टोन होने लगते हैं तो उसमें बहुत सारी समस्या देखने को मिलती हैं और पास करते ताइं में बहुत आद करद पर बरेती परद होते हैं, और उल्टी जैसा भी हमता है। स्ट्वोन आइमल से कुछ अन्वांसे करीजन के वजह से, होते हैं कुछ जी था किव जहाटे हैं। अगर हमारी बाड़ी में अधिक महत्रा में कैसियम,کोटैसियम, फॉस्फोरस और एक्जेलिक एसीड और यूरिक एसीड की मात्रा अधिक हो जाती है तो वहाँ पर स्टोन बनना सुरू हो जाता है पानी कम कीते हैं डिहटरेशन की सिकायत होती है पानी कम पीते हैं ऐसे लोगों को इन सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता हो और कैलसियम की अधिकता के वज़गते देखने के मिलती हैं एक स्ट्रम बात करेंगे सिंटम्स के बारे में कि क्या सिंटम्स होते हैं सबसे पहले लोगर एब्डॉमिन में बहुत ज्यादा पेइन होते हैं और जब भी यूरीन पास करने जाना होता है तो उनको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा अभी रहे गया है अभी उनको लगा हुआ है एसा पंहों होता है यूरीन के थूह कभिकभी हाँ यूरीन के दूदली सी आती है किकि से में दड्र होना यूरीन में दुरगंधाना खाद्र करना इनको रहता है पर dahle P स्टोन तीसरा है सिस्टिनी स्टोन लास्ट है यूरी के सिड स्टोन सबसे पहले स्ट्रॉइट इस्टोन कहां कि होते हैं ज्याधा तर महिलाऊं में देखने को मिलती है इसके और सिस्टीन जो होती है वह हुँ हमारे सरीयन में अलरेडी मज़ूती युज़ती हैं विल्ह개टें लगते हैं लिक्त अपर वाक्त क्या है lekin उपाइप किया उपाइप करना चाहिए अगर आपको किडिनिंडी है तो कुछ चीजों avoid करके आप किड्नी स्टोन को ठीक कर सकते हैं या आपने अगर 5 mm से कम है 3 mm तक है तो उसको भी ठीक कर सकते हैं सबसे पहले ज्याद Esse थिया करें सबसे पहले जर्फ पानी पिए आप शेड़ा न यूसरी खरें यूजफ उटर यह उसंने इसमिफ जाते हैं जो कि स्टोन का कारण बनते हैं नेक्स पानी ज्यादा ज्यादा पीए सोडियम की कमी करें मतलब सोडियम अवाइड करें अगर आपको इस दिक्कत है तो टोमाटो और बिंजल का यूज़ ना करें बैगल और टमाटर बिल्कुल नखाएं उनने वीज होते हैं जो कि स्टोन के चीजे यूज़ करते हैं तो उनको अवाइड करें की मात्रा और प्रोटीन की मात्रा को कम करें अगर आपको यूरीक एसीड की प्रोब्लम है तो आप नौन विस्ट खाना बंद करें इसके वज़े से बहुत चीजे आपको आराम मिलने को देखने को मिलेंगे नेक्स्ट हम बात करेंगे होमेपैथी मेडिसीन के बारे में होमेपैथी मेडिसीन की सबसे बेस्ट मेडिसीन है बर्वेरिस वल्गेरिस यह किनी स्टोन के लिए बहुत इंपॉर्टन मेडिसीन है अगर आपके बाहीं तरफ में बाहीं तरफ वाले किपनी में अगर इस्ट का होता है इसमें बहुत जाएदा लौर विज्व करेंटे टाइम पेंपेंटे जलन होते हैं मेरा आते हैं साथ में इंक स्सक्राइबहां कितनी होती है वहहां के आसपास के अरिया में अगर इससे समस्ट से देखने को मिलती है प्य तो पेट झागों तक फैल जाते हैं और बहुत ज़्यादा दर्द होते हैं और पेडू में जैसे बताया मैंने और साथ में अगर किर्णी का जो आसपास एरिया होते हैं वहां में बहुत ज़्यादा दर्द होते हैं प्रिसाब में बहुत ज़्यादा समयल होती है और प्रिसाब करते टाइम बहुत ज़्यादा जलन भी होती है दर्द के साथ अगर आशी समझ देखने को में आप यूज करें इसको मधर टिंचन में यूज करें तो आपको बहुत अच्छा रिस्पास मिलेगा इसको इसकी लेते हैं दोडोगुली सुब दोबीर आपके प्रॉब्लम में बहुत अराम मिलेगा निस्ट हम बात करें डरीज और पर अच्छा काम करती है जब यूरीन पास करते हैं बहुत ज़्यादा दर्द होती है अगर आपके यूरिनेशन टाइम पे मिक्शुरेशन टाइम पे बार-बार आपको जलन होती है बार-बार जाने के ऐसा लगता है कि बार-बार मुझे जाना पड़ेगा यूरीन करने के लिए तो वहां पे बहुत अच्छा काम करते हैं अगर आपके लोवर लेफ डॉमें म आपको मिचली सी आती है और बहुत जादा पेड़ू में दर्ड रहते हैं तो वहां पे बहुत अच्छा काम करती है कैंथरेस आपको बहुत अच्छा रिस्पोंस मेलेगा था और जब भी इनको लगता है बहुत तेजी से लगती है और साथ में इनको इनकी जो यूरीन का चले हो जैली लाइक होने लगते हैं उसमें और रेड बहुत अच्छा काम करती है जब भी हम रिनल स्टों की सीकायत होती है जब भी पेशन दाने जाता है यूरीन करते टाइम जो दर्द हो उसके लिए सार्सा परिला बहुत अच्छा काम करती है अगर आपको बुन मून प तरप तब बहुत अच्छा पास यहां होती है तो व这 przyla चक्रक्चे क्वापद करते हैं बहुत अच्छा पना करती है रहा है this तो सार्सा परिला वहां पर बहुत अच्छा काम करते हैं आपको कैसे यूज करना है 200 पोटेंसी यूज करना है डोजेस मैंने बता दिया और कैसे यूज करना थीन टाइम यूज करना सुबह दो पार साम डालूशन में रहे हैं तो 5 प्रॉप तेन टाइम अगर आप ग्लोब् की प्रॉब्लम है और पेडू में बहुत ज़्यादा दर्द देखने को मिल रही है रह रहके दर्द होते हैं तो यह बहुत अच्छा होता है लाइको कोडियम रिनल स्टोन की यूरीन होते वह च्छा की तरह होते हैं बहुत गाड़ा होंगे अगर आप जो पेशन्ट होते ह अगर जो लोग जो मेल होते हैं उनके प्रोस्टेट गिलेंड तक उनके दर्द होने लगते हैं अगर ऐसी समस्या है तो आप लाइको कोडियम टूरने पोटेंसी में आप यूश करें सुबा दुपार साम तीन टाम लेनी है और इस जोज आपको मैंने बता दिया नेक्ष है अगर आप ग्लोब्यूस मिलेते हैं तो दो दो बोली सुबा दो पर साम और अगर आप डाइनूशन मिलेते हैं तो फाइव ड्रॉप्स लेना है तीन टाम आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपनी मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं के आया तो जापिर सब् बटन जरूर दबाएं और अगर आपको अच्छा लगता है तो आगे सेर जरूर करें तब तक के लिए